जबान की रिलीज के छटे दिन शारुक खान के फैंस बुरी तरहा से भड़क गए हैं सोशल मिडिया पर केंग खान के फैंस ने मोर्चा खोल दिया है मेकर्स पर तरहा तरहा के इलजाम लगाय जा रहे हैं और कुछ फोटोस भी वाइरल की जा रही हैं इंटरनेट पर फैंस ने रिर्माता से एक डिमान की है जिसे पूरा करवाने की वो पूरी कोशिश कर रहे हैं लेकिन आखिर ये बवाल है किस बात का आखिर मेकर्स ने शारुक के फैंस को कैसे और क्यों निराश किया दरसल इंटरनेट पर कुछ फोटोस वाइरल हो रही हैं ये रेडिट एप पर अप्लोड की गई हैं जो अब सभी सोशल मीडिया प्लाफॉर्म पर सरकुलेट की जा रही है इन पिच्चर्स को लेकर दावा किया जा रहा है कि एस सीन्स जवान के हैं जो फाइनल कट से पहले ही फिल्म से हटा दिये गए इन्हें डिलेट कर दिया गया एक रेडिट यूजर ने कई क्लिफ शियर करते हुए मेकर्स से ये devastated की है कि वो जवान से डिलेट किये गए सीन्स को OTT पर दिखाए फोटो को शर करते हुए एक यूजर ने लिखा इनके पास इतना सारा मिटीरियल था कि फिल्म का प्रिव्यू और टाइटल अनौंस किया गया उसके बाद फाइनल कट में से कई सीन्स हटाए गए पौने तीन घंटे की ही फिल्म बहुत तेज है वहीं दूसरे यूजर ने इन डिलेटिट सीन्स को लेकर कहा ऐसा होता तो ये चार घंटे की फिल्म बनचाती मुझे कोई दिक्कत नहीं है मैं चार घंटे भी ये फिल्म देख सकता हूँ इसके नावा भी कई यूजर ने पोस्ट किये और एक ट्विटर यूजर ने तो ये तक कह दिया की डैडी शारुखान टॉप पर सो रहे हैं जो आप देख सकते हैं जिसमें वो नर्मदा अजाग के साथ हैं ऐसे तमाम कई ट्वीट्स अविलेबल हैं जिसमें फैंस मेकर से खपा नसर आ रहे हैं और जम कर अपनी भडास निकाल रहे हैं इतना ही नहीं फैंस की अब सिर्फ एक ही डिमांड है कि जब भी ये फिल्म OTT पर आए तब इसका अंकट वर्जन वहारनी किया चाहे अब मेकर्स इस पर क्या संग्यान लेते हैं और लेते भी हैं नहीं ये तो फिल्म के OTT पर दस्तक देने के बाद ही पता चलेगा लेकिन क्या आप भी देखना चाहेंगे शारुखान की जबान के वो डिलेटेट सीन्स जो फाइनल कट से हटा दिये गाए जिससे की ये फिल्म चार घंटे लंबी हो सकती है शेयर कीजेगा अपने जबाब हमारे साथ नीचे कॉमेंट सेक्शन में